शादी के जस्ट आफ्टर से हमने खुद को भी प्रिपेयर नहीं किया होता है कंसीव करने के लिए, तो हमें किन दिनों में अवॉइड करना चाहिए जिससे कि हमारी pregnancy conceive ना हो। और अगर आपकी मैरिज को काफ़ी समय हो गया है, आप काफ़ी लंबे समय से कंसीव करने के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। Then हम आपको बता दें कि आपको किन दिनों में ट्राई करना है, किन दिनों में इंटरकोर्स करना है, जिससे आप बहुत ही जल्दी pregnancy conceive कर पाएंगे। फाइनली हमारा आज का टॉपिक है कि किन दिनों में आपको अवॉइड करना है जिससे आप pregnancy नहीं कंसीव कर पाएंगे अगर आप नहीं चाहते हैं, और आपको किन दिनों में ट्राई करना है जिससे कि आप pregnancy conceive कर पाएंगे अगर आप pregnancy conceive करना चाहते हैं, आप काफ़ी समय से कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो के लास्ट तक ज़रूर से बने रहें। हम आपको बता दें आप वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, ऐसा ना हो कि आप स्किप करने के चक्कर में कोई जो महत्वपूर्ण जानकारी हो जो आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो सकती हो वो आप मिस कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जो हम ट्रिक बताने वाले हैं आपको, उसके लिए आपके पीरियड का रेगुलर होना बहुत ही ज़रूरी है। पीरियड रेगुलर उनको माना जाता है अगर आपकी पीरियड अट्ठाईस दिन के हैं या तीस दिन के हैं या फिर बत्तीस के हैं या चौंतीस के हैं। फाइनली अट्ठाईस से लेके अगर आपके छत्तीस दिन के बीच में आपकी पीरियड का साइकिल है, आपके पीरियड आ जाते हैं, तो ये पीरियड नॉर्मल माने जाते हैं। आपके पीरियड का जो सर्कल होता है उसको नॉर्मल माना जाता है। और इसके अलावा नॉर्मल पीरियड के लिए आपकी जो ब्लीडिंग होती है उसका तीन से लेके छः दिन के बीच में होना ज़रूरी होता है। अगर आपकी ब्लीडिंग पीरियड के दौरान तीन से लेके छः दिन के बीच में है तो ये नॉर्मल पीरियड की कैटेगरी में आते हैं। आप पता लगा सकते हैं कि आपकी पीरियड्स नॉर्मल। Then आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि आपके पीरियड्स रेगुलर हैं या फिर इरेगुलर। तो अगर आपकी पीरियड रेगुलर है तो आपको लगभग दो या तीन महीने के जो पीरियड्स होते हैं उनको आपको नोटिस करना है। सपोज that आपको पीरियड फर्स्ट जनवरी को आए, उसके बाद जब अगला पीरियड आपको आया तो सेकेंड फरवरी को, तो फिर आपके पीरियड्स आए फाइनली बत्तीस दिन में, तो आपका पीरियड का साइकिल जो होगा वो बत्तीस दिनों का माना जाएगा। Then आप आसानी से अपने पीरियड का साइकिल जोड़ सकते हैं कि आपके पीरियड कितने दिनों में आते हैं। Then अगर आपकी पीरियड रेगुलर है तो आप अपने ओव्यूलेशन डे पर ट्राई करें। आपको ओव्यूलेशन से पाँच दिन के अंतर्गत में अगर आप कोशिश करते हैं तो आप आसानी से कंसीव कर सकते हैं। और वहीं अगर आप कंसीव नहीं करना चाहते हैं तो आपको इन पाँच दिनों में बिल्कुल ही अवॉइड करना है। अब आपके मन में पहला सवाल ये होगा कि आप कैसे जानेंगे कि आपका ओव्यूलेशन पीरियड कब है।
Then हम आपको बता दें, अगर आपकी पीरियड्स रेगुलर हैं, आपकी पीरियड्स नॉर्मल कैटेगरी में है, आपका पीरियड का साइकिल जितने भी दिनों का है उनमें से फोर्टीन माइनस करना है। आपके पीरियड का जो डेट का ड्यूरेशन है वो सपोज that अट्ठाईस दिनों का है, तो आपको अट्ठाईस में फोर्टीन लेस करना है। फोर्टीन लेस करने के बाद आपको रिमेन में फोर्टीन मिलेगा। Then आपको पीरियड के फर्स्ट डेट से जिस भी डेट को आपको पीरियड आया हो, आपको उसके चौदहवें दिन के आसपास आपको ओव्यूलेशन होगा और उसी पीरियड में आप अगर कंसीव करना चाहते हैं तो आपको ट्राई करना है, अगर नहीं करना चाहते तो उन दिनों में अवॉइड करना है। I hope कि आपकी जानकारी समझ में आई हो। आपको अगर हमारा कोई भी पॉइंट समझ में ना आया हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से कमेंट करें, हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। जब आप स्वस्थ रहेंगे तो आप अपनी फैमिली को भी मेंटेन कर पाएंगे। तो मिलते हैं हम आपको अपने अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।